हेलो फ्रेंड्स, मैं कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z. Airforce की दोस्तों एक जो नई अपडेट है वो लेके आ चुका हूं और अपडेट आपने थंबनेल पे भी देखा होगा और थोड़ा सा जो है आपको यहाँ पे जो एक लिस्ट देख रहे हैं और ये जो आपकी रिवाइज लिस्ट जो दोस्तों जारी की गई है ना, इसमें जो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। और इसमें जो मुझे कई कैंडिडेट्स यहाँ पे अभी साथ में जो जुड़ चुके हैं जिनके साथ जो है बड़ी चीटिंग हुई है, तो उनके लिए यहाँ पे दोस्तों सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और आप सभी का सपोर्ट भी ज़रूरी है, वीडियो को शेयर करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक जने के कहने पर चीज़ें नहीं चलेगी और क्या क्या सॉल्यूशन होंगे सारी चीज़ें आपको एक साथ दोस्तों बता दी जाएगी। देखिए ये आज इनके साथ हुआ है, कल आपके साथ भी हो सकता है और ये हो भी रहा है, तो आप जो सभी सचेत रहें और क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए जिससे आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। और बातचीत फ़ोन पे भी हो चुकी है भाई से, थोड़ी सी जो चीज़ें हैं वो आपको मैं कम्प्लीटली बताकर चलेंगे और आगे जो भी सॉल्यूशन होगा वो भी आपके साथ आपके दोस्तों साझा कर दिया जाएगा। तो जो कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आप अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, क्योंकि ये जो रिवाइज लिस्ट है वो मैंने टेलीग्राम पे ही फॉरवर्ड कर दी है, तो टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। और अगर आप मेरे से बातचीत करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां पे जाके फॉलो कर लीजिएगा। तो भाई का मैसेज इंस्टाग्राम पे ही आया था, लेकिन बाद में मैंने इनको व्हाट्सएप नंबर इनवाइट कर दिया था। तो चलिए मैं व्हाट्सएप पे आपकी क्या क्या बातें हुई हैं और क्या कारण है जिसके कारण भाई इतना ज़्यादा डिमोटिवेट हुए हैं, चलिए नाउ। तो दोस्तों सबसे पहले भाई का मैसेज आए थे इंस्टाग्राम पे और इंस्टाग्राम पे इन्होंने हमें कुछ चीज़ें जो थी वो बताई थी। देखिए यहाँ पे इनका जो इस लिस्ट के अंदर इनका नाम है, लेकिन इन्होंने जब रिवाइज लिस्ट निकाली तो यहाँ पे इनका नाम नहीं है। तो यही एक छोटा सा मुद्दा है। तो भाई जो कुछ चीज़ें बोली भी थी, लेकिन यहाँ पे हम पूरी चीज़ें बात करेंगे डिटेल से, ऐसे हम नहीं बोल सकते जिन चीज़ों को बारे में। और ये आप रोल नंबर भी देख सकते हैं जो कि इनका है, साहिल नाम है, जो कि दोस्तों ये इनका admit Card है जो आपका एग्ज़ाम का था। उसके बाद क्या चीज़ें हुई हैं वो चीज़ें जान लो, फिर हम मैटर के बारे में डिस्कस करेंगे। भाई ये देखो, पहले मेरा इसमें जो नाम था और साफ साफ चीटिंग हुई है, तो ये क्या चीज़ें हैं वो मैं आपको लगातार बताऊंगा। और मैंने पूछा फिर न्यू वाली लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, तो इसमें मेरा नाम नहीं है, बहुत बच्चों के साथ चीटिंग हुआ है। हुआ क्या है मैं बता देता हूं दोस्तों। आपकी अम्बाला जो सेंटर है उसमें जो आपका यहाँ पर रिजल्ट जारी किया गया था पहले, तो वो था आपकी कैटेगरी वाइज की यूआर जो कैंडिडेट है उनकी लिस्ट जारी कर दी, साठ कैंडिडेट उसमें सेलेक्ट कर लिए।
अब लेकिन उन्होंने एक रिवाइज्ड लिस्ट निकाली है जिसमें जो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स हैं उनके नाम कट करके न्यू कैंडिडेट जोड़ दिए हैं। न्यू कैंडिडेट जोड़ने का कारण क्या है भाई, जब इनका नाम आ चुका, अब इनका नाम हटाया जा रहा है, तो सीधा सीधा यहाँ पे क्या मतलब निकालें, खुद देख लो। तो दोस्तों यहाँ पे आप कर बात करते हैं तो ये सारी चीज़ें हुई है, आपको मैटर साइज जो समझ में आ गया है। अब बात कर लेते हैं आपके आगे जो क्या डिसीजन आपको लेने चाहिए। देखिए अभी हम इतना कर सकते हैं कि जैसे हमारा जो लिस्ट है उसका यहाँ पे अपने पास एक तो वो लिस्ट है जो हम दोस्तों देख पा रहे हैं और उस लिस्ट में हमारा नाम है। तो ये जो है आपके यहाँ पे admit Card आने के जो फुल चांस हैं, क्योंकि जो आपकी पहले वाली जो लिस्ट आई है ना उनके admit Card आ गए हैं, admit Card आ गए हैं दोस्तों। admit Card आपको मैं वीडियो भी दे दूंगा अगर आपको नहीं दोस्तों यकीन हो रहा तो। admit Card आ चुके हैं जिनके, लेकिन सवाल ये भी तो है ना कि रिवाइज लिस्ट में नाम नहीं है, उन नए कैंडिडेट को जोड़ना कहाँ तक सही होगा। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं ये पुराने वाली लिस्ट है जो कि अट्ठारह अक्टूबर को यहाँ पे इनका स्किल कंडक्ट होना है। यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह अक्टूबर आठ बजे इनका टाइमिंग दिया गया है। तो इसमें जो है दोस्तों एक सॉल्यूशन तो ये हो गया कि आप जो admit Card का वेट कर लो कि admit Card आपका आएगा तो आप जो admit Card लेकर वहाँ पे चले जाना, आपका स्किल हो जाएगा जिन कैंडिडेट्स का नाम रिमूव हुआ है। अगर आपका admit Card नहीं आता है और आपका जो नाम है वो रिमूव कर दिया है तो दोस्तों आपको क्या करना चाहिए इस टाइम पे। तो पहली चीज़ है कि उनसे एक बार कांटेक्ट ज़रूर करो। देखिए कांटेक्ट मैंने कोशिश की थी कि टेलीग्राम पे मैंने दो बार लिस्ट को फॉरवर्ड किया था, लेकिन हम जो टेलीग्राम पे इतनी सारी रिजल्ट लिस्ट वगैरह डालते हैं तो मिला नहीं है। तो जिन भी कैंडिडेट्स के पास जो मैंने लिस्ट डाली थी ना जिसमें कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन किए गए थे, तो दोस्तों मुझे व्हाट्सएप सेंड कर देना ताकि इन भाई तक जो हम सेंड कर दें और आगे जो भी रिजल्ट होगा वो आपको दोस्तों बता दिया जाएगा, क्योंकि आगे आने वाले कैंडिडेट्स के साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आप जो जो कॉन्टैक्ट नंबर है एयरफोर्स के, मैंने आपको जो ऑल एयर स्टेशन के सेंड किए थे उसकी लिस्ट मुझे सेंड कर देना, क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे भाइयों के पास होगी वो लिस्ट। तो मुझे टेलीग्राम पे मैंने सर्च किया था लेकिन मिल नहीं रही है, लेकिन मिलते ही मैं आपको वैसे भी सेंड कर दूंगा, एक बार फिर टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर देंगे। तो टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखिएगा। और अब देखिए भाई सीधा सा मतलब तो यही होता है कि जिन कैंडिडेट्स का भाई इतने दिन के बाद, यार ऐसा तो हो नहीं सकता कि इनके नंबर कम है, और भाई खुद भी बोल रहे हैं कि सर मेरा नंबर मैंने कांटेक्ट किया था कि सर नब्बे में से मेरे पिचासी प्लस नंबर आ रहे हैं और अब जो है मेरा लिस्ट से नाम हटा दिया है। और इसमें कई कैंडिडेट्स थे भाई, दो तीन कैंडिडेट्स के उन्होंने जो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी भेजे थे मुझे, तो एक बार मैं दिखा भी देता हूँ।
तो यहाँ पे दोस्तों नीचे हम ये देखिए, यहाँ पे भी कैंडिडेट्स बोल रहे हैं कि सर मेरा इसका भी नाम नहीं है। और उसके बाद यहाँ पे भी कुछ कैंडिडेट्स हैं, देखिए मेरा भी वही प्रॉब्लम है, पहले नाम था अब उसके बाद नाम नहीं है। तो देखिए भाई दो बंदे और मिल गए हैं। तो देखिए एक चीज़ तो है कि आप कमलेश प्रजापत वाला जो ग्रुप है ना उसमें आप जो हो यहाँ पर दोस्तों आपस में डिस्कस कर सकते हैं। और दूसरा कारण है कि आप आर टी आई भी डाल दो, आर टी आई तो डालनी ही डालनी है, आर टी आई डालते रहो आर टी आई, और उससे कांटेक्ट करके जो है उनसे जब आपका फ़ोन मिलेगा तो आप उनको बोलो कि हमें अम्बाला के अंदर जो बात करनी है सेंटर पे, और उनसे बात करो कि आपने रिवाइज लिस्ट निकाली है जिसमें सर आपने ये क्या कर दिया। अगर फिर भी अगर सॉल्यूशन नहीं होता है तो दोस्तों अपनी जो रिजल्ट लिस्ट है ना उसको लेकर जाओ, और भाई एक ही काम है कि उनसे जाकर प्रूफ मांगो कि हमें या तो कॉपी चेक कराओ कितनी कट ऑफ गई है, क्या गई है, ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं चलने वाला मेरे भाई। तो देखिए इतना काम करने के बाद ही हम आगे का डिसीजन ले पाएंगे कि इतना सारा काम कर लो, admit Card आता है तो अच्छी बात है, आर टी आई डाल दो, आर टी आई से रिप्लाई आता है। रिजल्ट उससे पहले पहले जाना, जो आपका स्किल टेस्ट है अट्ठारह अक्टूबर को स्किल टेस्ट है, तो अट्ठारह अक्टूबर से पहले पहले भाई वहाँ पे प्रेजेंट हो जाना जाकर कि सर ये क्या किया है आपने, ये जो लिस्ट है। और एक चीज़ और, जो कैंडिडेट अम्बाला के पास में लगते हैं तो रिवाइज लिस्ट एक बार चेक करके भी आ जाओ भाई कि अच्छे से क्या लगी हुई है, क्या चीज़ें हैं, क्या सच में ऐसे लगी हुई है, तो इस प्रकार से भी आप एक बार चेक भी कर लो। और भाई एक ही कारण बचता है कि आप वहाँ पे जाकर पहुँच जाओ और सर से जाके बात करो कि सर ये ऐसा कैसे हो सकता है, मेरा पहले स्किल में नाम था लेकिन अब नहीं है। तो मोस्ट ऑफ चांस है कि भाई आपका सॉल्यूशन मिल जाए। और इसके अलावा भाई हम क्या ही कांटेक्ट करें, सभी का सपोर्ट है, तो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोन करके उनसे पूछो कि सर ऐसा कैसे हो गया। तो यही कारण है दोस्तों। और देखिए कोई सॉल्यूशन अगर होगा तो आपको बता दिया जाएगा, और इनका क्या सॉल्यूशन निकलता है ये भी आपको बता दिया जाएगा वीडियो के थ्रू दोस्तों। तो वीडियो को शेयर कर दो। अगर भाई इससे भी अगर हमारा सॉल्यूशन नहीं निकलता है तो फिर भाई सीधी सी बात है कि भाई पैसे वालों का ही सिलेक्शन हो रहा है, हम जो बेकार में ही मेहनत कर रहे हैं। अगर वो कुछ भी बोलते हैं तो आप हमें बताइएगा और कोशिश कीजिएगा कि आप उनकी जो है या तो रिकॉर्ड कर लीजिएगा चीज़ों को, या फिर आप वीडियो वगैरह तो आपको नहीं बनाने देंगे, लेकिन चीज़ें भाई थोड़ा सा प्रूफ के साथ ही लेके आना जिससे हम बातचीत आगे तक जो ले जा सकें। तो दोस्तों यही आपके लिए यहाँ पे सॉल्यूशन है। और देखिए सॉल्यूशन के लिए आप बोल रहे थे तो भाई मैंने जितना भी था आपको बस वीडियो को शेयर करना है, तो ये जानकारी हर कैंडिडेट तक पहुंच जाएगी और आपको सपोर्ट भी मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें इन्होंने बोली भी है कि सर पैसे के लिए, तो देखिए हम जितना हम जितना है उसके बारे में बता दिया है, और आगे आपकी जो भी जो कंडीशंस होगी दोस्तों तो उसके आधार पे हम बात करेंगे।
तो अच्छे से मैंने उनसे कॉल पे भी बात कर ली थी कि टाइम हो तो भाई कॉल पे बात कर लेना, तो भाई कॉल पे बात कर लिया। और ऐसा किस किस के साथ हुआ है तो एक बार दोस्तों मुझे जो है यहाँ पे मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप नंबर भी दे रखे हैं। और रिवाइज लिस्ट के अंदर भाई कि जिन कैंडिडेट ने चेक नहीं किया है तो टेलीग्राम पे रिवाइज लिस्ट आपको इनवाइट की गई है, तो आप वहाँ पे जाकर देख लीजिएगा। तो दोस्तों बस यही है आपके लिए अपडेट थी बस, और इसको वीडियो को शेयर कर दो भाई ज़्यादा से ज़्यादा ताकि जो कैंडिडेट तक पहुंच जाए। तो जय हिंद दोस्तों, आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जो कि इम्पोर्टेंट होगा तो आपके लिए लेकर ज़रूर आएंगे और सॉल्यूशन क्या निकलता है बताएंगे। चलिए नाउ, जय हिंद।